हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिप्रा और आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ biryani बनाने की रेसिपी नहीं, बल्कि chicken को marinate करने की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, biryani बनाते समय जो सबसे इम्पोर्टेंट काम होता है वो होता है कि chicken को हमें कैसे marinate करना चाहिए, क्योंकि chicken से ही biryani में टेस्ट आता है अगर आप chicken biryani बना रहे हो तो। तो चलिए फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही अच्छी सी रेसिपी या टिप्स या ट्रिक्स आप बोल सकते हैं, क्योंकि biryani को बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी। तो सबसे पहले हमें ले लेना है chicken. मैंने यहाँ 750 ग्राम chicken लिया है, उसे अच्छे से साफ़ कर लेना है हमें। उसके बाद मैं यहाँ ऐड करी हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट, डेढ़ बड़े चम्मच। उसके बाद मैं ऐड करी हूँ डेढ़ चम्मच जीरा का पाउडर। उसके बाद ऐड करी हूँ एक चम्मच धनिया का पाउडर। उसके बाद मिर्च का पाउडर आधा चम्मच। आपको अगर ज़्यादा तीखा बनाना है तो ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी का पाउडर। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक। मैं, मैंने यहाँ भी पूरा नमक नहीं ऐड किया है, बनाते टाइम मैं इसमें और ज़्यादा नमक ऐड करने वाली हूँ। उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है curd. इसके बिना chicken कभी भी marinate नहीं हो पाएगा। तो यहाँ मैंने 200 ग्राम का पैकेट है ये, उसमें से मैं यहाँ 100 ग्राम ऐड कर रही हूँ। आधा पैकेट हमें यहाँ यूज़ करना है। आप चाहे घर की बनी हुई दही को भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद mint leaves, मेरे पास फ्रेश पुदीना का पत्ता नहीं था तो मैंने यहाँ पाउडर बनाया हुआ था सूखी पत्तियों से, वो मैं ऐड करी हूँ, उससे भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाता है। उसके बाद coriander powder leaves यानी कि फ्रेश धनिया का पत्ता। उसके बाद फ्राइड onion, जिसे हम बिरिस्ता भी बोलते हैं, ये मैंने अभी जस्ट बनाया है। तेल में हमें प्याज को बहुत ही पतले पतले काट के और उसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है। उसके बाद ऐड करी हूँ मैं दो बड़े चम्मच biryani का पाउडर। इसमें टोटल दो बड़े चम्मच biryani का पाउडर था, वो मैंने ऐड कर दिया। और उसके बाद whole garam masala, जिसमें कि तेज़ पत्ता, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च वगैरह सब होती है। उसके बाद इस तरीके से स्लाइड की हुई हरी मिर्च, हरी मिर्च दो, बहुत ही तीखी मिर्च है ये, इसलिए मैंने दो ही डाला है, आप चाहे तो और भी ज़्यादा डाल सकते हैं। अब इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हमें chicken के साथ बहुत ही अच्छे से लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से इसे मसाज देना है, ताकि एकदम अंदर पीसेस तक ये मसाले अच्छे से ऑब्जर्व हो हो सके chicken में, जिससे कि टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा biryani का।
तो फ्रेंड्स, यहाँ आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही अच्छे से मैरिनेशन हो चुका है। तो इसे हम एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। अगर फ्रिज में नहीं, बाहर रख रहे हैं आप तो इसे डेढ़ से दो घंटे आप रख दें। इतना टाइम काफ़ी होता है chicken अच्छे से marinate होने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसे आप अच्छे से biryani बना सकते हैं, बिल्कुल Hyderabadi biryani टाइप्स। और सच मानिए कि बहुत ही अच्छा इसका टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है biryani का। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी अगर अच्छी लगे हो तो इस वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इसे शेयर भी कीजिए।